सबी लोगों को प्रणाम उमीद करते हैं आप सब सुरक्षित होंगे स्वस्थ होंगे बिहार जो है दोहरी मार बार को लेकर के और करुणा को लेकर के जेल रहा है तबाई है चारो और लोग जो हैं तरहिमाम तरहिमाम कर रहे हैं और हमरी राज की सरकार नितीश कुमार जी एक सो तीस दिन से भी ज़्यादा हो गया वो सोई वे हैं और आप लोगों के बीच मैं फेस्बुक लाइव बाद्ध्यम से हमेशा जुरा रहा हूँ और आज भी आप लोगों के बीच अपनी बातों को कहने आया हूँ आप लोग सब लोगों ने देखा होगा शोशल मीडिया पे कई ऐसे वीडियो जो हैं बिहार के अस्पताल को ले करके मरीजों को ले करके जो उनके परीजन जो हैं आम नागरिक जो हैं वो बनाने का काम कर रहे हैं बिहार की स्थिती वाकी में नाजुक है सरकार को लगतार हम लोगोंने सचेत करते रहे हैं सलाह देते रहे हैं लेकिन सरकार जो है इस पर गौर नहीं करती है क्यों नहीं करती है यह स्पष्ट है सरकार के लोग जेडी यू के लोग बीजेपी के लोग वर्चुल रैली करते हैं लेकिन लोगों की जान की चिंता नहीं है बार की चिंता नहीं है जो लोग हो रहे हैं मर रहे हैं लोग लाशू का ठीड़ लगा है उसकी चिंता नहीं है और सरकार जो है कहीं भी सरकार के लोग कोई देखने वाला नहीं जारा न सुनने जारा है मतलब जन्ता जो है पूरी तरीके से भगवान भरोसे है तो आपको टेस्ट की संख्या बढ़ानी पड़ेगी और जब तक आप बिमारी को ट्रेस नहीं करिएगा तब तक जो है आप करोना महमारी से लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं बिहार में पट्टा में लॉकडाउन है फिर क्या होगा जिस सरकार पर निर्भर करता है कि आगे लॉकडाउन कंटिन्यू होगा कि नहीं होगा लेकिन लगबग 12 से 13 करोर हैं और अब तक जो टेस्ट हुई है पूरी बिहार के पॉपुलेशन का जनसंख्या का केवल 0.35 फीसदी ही टेस्ट हो पाया है मैं फिर से दौर आता हूँ 0.35 फीसदी ही टेस्ट हो पाया है पूरे बिहार के अबादी का अगर लिया जाये तो और प्रती 10 लाग अबादी के हिसाब से प्रती 10 लाग अगर हम लोग ले करके चले यानि 10 लाग लोगों में से केवल 308 लोगों का ही जाज हो पा रहा है ऐसे स्थिती में हम लोग करोणा से लड़ने पाएंगे बत इंतजामी है डॉक्टर को पीपी किट्स नहीं उपलब्ध हो रहा डॉक्टर जो है आज पटना के ही जो सिविल सर्जन है उनको भी पॉजिटिव हो गया वो हो माइसलेशन में भी है समस्तिपुर में भी हम पूछना ही नहीं है मतलब कि सब कोई जो है करोणा के चपेट में है अब दिर्चस बात बताएंगे कि हेल्थ डिपार्टमेंट बिहार का नितीश कुमार जी के चेहरे पे धूल है और बार बार आईना बदल रहे हैं नितीश कुमार जी के चेहरे पे धूल है और वो बार बार जो है आईना बदल रहे हैं मेरा कहने का मकसद यह है कि नितीश कुमार जी के वज़ा से पूरी तरीके से बिहार में मिस मैनेजमेंट हुआ आज जो स्तिती पैदा हुई है जिस सिचुवेशन में बिहार है इसको लितीश कुमार जी ने बत से पत्तर बना दिया और बिहार ऐसा पहला राज है देश का जहाँ इस विपरीत के घरी में विपरीत स्थिती में विवदा के घरी में नितीस कुमार जी ने तीसरा प्रधान सचीव जो है हेल्फ डिपार्टमेंट का वो बदला इसलिए हम कह रहे हैं चहरा उनके धूल जो है उनके चहरे पर लगा है और बार-बार जो है आईना बदल रहे हैं अब हाला कि वो जाने इस पर जारा कुछ हमको टिपा टिपने नहीं करना उनका अधिकार है बदलना लेकिन जब करोना की जब लड़ाई में बार-बार कप्तान बदलते रहें तो क्या इस्तिती बन जाएगी मंगल पांडे ऐसे मंत्री हैं जो टिक टॉक देखते रहते हैं बैठकों में जब चमकी बुखार आई तो आपने भी देखा होगा कि क्रिकेट का स्कोर पूछते रहते हैं कोई गंभीर नहीं है बताई ये चार महिने से एक बार के वल एनमसीच वो गए वो भी विपक्च और हम लोग लगतार उन पर दबाव डालते रहें सरकार के लोग तब वो चार महिने में एक बार जाते हैं तो वाके में श्तिति बेहद नाजुक है नितिश कुमार जी कोई करवाएं न reviewers कर रहे हैं अपने कुर्सी बचाने के लिए वो जो हैं चुनाओं की चिंता कर रहे हैं लोगों की जान की चिंता नहीं कर रहे हैं अब हम अरे पास आपको याद होगा आप सभी लोगों को कि स पोट जानना चाहेंगे कि रिपोर्ट क्या है तो एक अंग्रेजी अकबार है जो बहुत ही बढ़ा अकबार है उसने अपने अकबार में छापा कि Central Committee की रिपोर्ट क्या है मैं चाहूंगा आप लोगों से हम बताएं कि क्या इस्तिती है members were august at what they saw in Patna as they visited multiple hospitals including bodies of COVID-19 patient lying unattended on beds and in corridor जब वो committee के लोग आए तो dead bodies जो है COVID-19 के वो unattended मतलब की corridor में वरंडाओं में उनकी लाश पड़ी हैं beds पे जो हैं लाश पड़ी हैं कोई उठाने वाला नहीं रहा और पेशेंट्स के जितने भी अटेंडेंट्स थे वो बेचैनी में अंदर बाहर कर रहे हैं दोक्टर्स अब नॉट गोई नियर दगोविड-19 पेशेंट आज दो होल सिस्टम हाज ब्रोकिन डाउन दोक्टर्स फैर दाट इव दे गेट इन्फेक्टेट नो वन विल टेक यानि इसका मतलब है कि अगर डॉक्टर्स को डर लग रहा है कि पेशेंट के पास जाए या ना जाए क्योंकि सरकार जो है उनको पीपी किट्स जो है वो उपलब्द निकरा पारी तो उनको डर है कि भाई वो इंफेक्टेड ना हो जाए उनको यह बिमारी ना फ्याल जाए इसलिए वो मरीजों के पास नहीं जा रहे है उनको यह संदय है अगर वो जाएंगे मरीजों के पास बिना पीपी किट्स के तो उनको भी यह बिमारी हो जाएगी और उनका इलाज करने वाला कोई नहीं होगा यह डॉक्टर की चिंता है जो वो कमिटी की रिपोर्ट है यह म बिहार सटकार जो है पैसा ही नहीं खर्च कर रही कोविड-19 चे लगने में आपको भी पता इतना पैसा खर्च बोलते हैं कि हम पैसा खर्च कर रहे हैं यह कर रहे हैं वो कर रहे हैं लेकिन पूरा भरष्ट चार का सिस्टम जो है वो कौकस जो है वो कायम हो चुका है और र यानि बिहार सरकार खरीदी रही है रपिट एंटीजन किट्स होता है जिससे जाच कराई जाए वह किची लीए यह मैं नहीं कहले है यह कमीटी का रिपोर्त कहरा है अगर आप देखें कि रिक्वार्मेंट जो है बिहार का वह चार्ड लाग है और बिहार सरकार खरीदने लिए अब पांचवे इसमें यह रिपोर्ट में हाओ केंडे डू मास टेस्टिंग वेंडे उनली हव ट्वेंटी थाउजन केट्स फॉर पॉपलेशन ऑफ ट्वेल करोर जैने का कहना है कि इतनी बड़ी मास टेस्टिंग कैसे होगी जब जब हम लोग बार बार कहते हैं रैंडम टेस्टिंग होने चाहिए यह संक्या बरानी चाहिए तो मात्र बाड़ा करोर के अबादी में इनके पास बीसी हजार टेस्टिंग किट्स है तो मास टेस्टिंग कैसे हो पाएगी इस शोज तर लाक ओफ सीरिशनेस आफ दे स्टेट गवर्मेंट इन हैंडलिंग कोविड-19 यानि साफ कमिटी कह रही है सेंट्रल की कि यह लाक ओफ सीरिशनेस यानि गंभीर नहीं है सरकार है हैंडिंग कोविड-19 में मतलब कि स्थिति को हैंडल करने में सरकार गंभीर नहीं यह साफ आरोप जो है यह सेंट्रल कमिटी का लगाया जा रहा है कि यह नाइदर पर्चीजिंग दर्रेक्वार्मेंट डंबर ऑफ किट्स नौर आर दे सीकिंग दा सेंट्रल गवर्मेंट ना वह खरीद रही है ना सरकार से या किसी और से वह मांग करें किट जो है वह दिलवा दीजिए और सबसे इंपोर्टेंट पोइंट है आप अस्प की कमी है घुमार की कमी है इसको हमने कई बार जो है बिहाल सरकार का आंकरा भी निकाला नीतियायों का जो रिपोर्ट था वो भी हमने पेश किया सरकार ने कोई जवाब नहीं दिया इस पर आज सरकार के जो सेंट्रल की टीम है वो कहती है कमिटी जो कहती है कि इन सच डिफिकल्ट टाइम इस गंभीर परस्तिती में मुश्किल घ्री में फाइल से रिलेटेट टू अपॉइनमेंट ऑफ फोर थाउजन डॉक्टर और सिक्स थाउजन नर्सिंग स्टाफ आर शटिंग बिट्वीन दा मिनिस्टर एंड सेक्रेटरी ऑफ थे स्टेट हेल्ट डिपार्टमेंट फॉर मांस यानि साफ साफ सेंट्रल कमिटी का आरोप है सेटीश कुमार जी पर कि 4000 डॉक्टरों की नियुक्ति की फाइग 6000 नर्सिंग स्टाफ की फाइग सेक्रेटरी और मंत्रियों के बीच में ही घूमती जारी है और नियुक्ति नहीं इसके वज़ए से बिहार जो है सफर कर रहा है जेल रहा है तो हम लोग विपक्स के लोग ज पूल पूल ये ततबंद जो है चाहे चंपारन का टटबंद हो या चाहरन का टटबंद हो या बांध हो यह पूरी तरीके से जो है टूट रहा है पूल पूल ये टूट रहे है अप्रोच पूल टूट रहा है आपको भी पता है गुपाल गज़ में जो महासेतु थी पूर पूल देह गया था चोटा पूल था अप्रोच रोड था सब देह गया बान टूड गया और हम लोग कहते थे इसमें वरश्टचार के वज़ा से टूटा है लेकिन सरकार जो है मानती नहीं थी अब देखिएगा बीजेपी के ही एक विधायक है गुपाल गंजले के ही उन्हों उन्हें साफ तोर पे नितीश कुमार जी पे सरकार पे मंत्री पर सिचाई मंत्री पर आरोप लगाया कि यह जंता दल युनाइटेट के लोग जो है ब्रश्टाचार के वज़ा से यह पूल पूलिया जो है तोड़ने का काम कर रहे हैं तो आप तो देखिएगा कि बार की ज विवस्ता नहीं पश्यों को चारा देने की विवस्ता नहीं मतलब हम लोग सरकार से मांग कर रहे हैं कि ततकालीन उनके उनके खाते में कम सिक्व 20,000 रुपया जो है सरकार दे तुरंदे ना नुकसान हुआ उनके जान का मान का और सरकार जो है आखिरा बताए कि कितने हम लोग शोशल मीडिया के माधियम से या प्रेश मीडिया के माधियम से हम लोग अवाद उठा रहे हमारी मजबूरी भी है कि कई जगे हम जानी सकते लॉट डूटाउन के कारण जो है चीज़े जो है ठीक नहीं रहती लगीन हमारा लगतार प्रयासरा है कि लोगों की भी जो हैं लालू रसुई भी बना करके जगे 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 जो हैं लोगों को मदद कर रहे हैं और आश्वर की बात है कि सरकार जवाब नहीं दे दी और आपको पता है तीन तारीक से विधान सभा चलने वाला है एक खबर आपको हम देना चाहेंगे ब्रेकिंग निउस देना कि जाहिर सी बात है इस सत्र में लोग जो हैं मान्य सदस जो हैं बाड को ले करके करोणा को ले करके स्वास्त को ले करके जो हैं जादा से जादा प्रश्न पूछेंगे जादा से जादा विपक्ष जो है आवाज उठाएगी वह क्यमंत्री जी की चलाकी देखिए वह क्यमं उन्हों ने इस बार मौनसुन सत्र में स्वास्त विभाग को और आपदाव विभाग को हटा दिया है यानि उनसे जुरे कोई भी सवालात जो होंगे विधान सभा में नहीं लिये जाएंगे यानि जो तरांकित प्रश्ण होता है जो अल्पसूचित प्रश्ण होता है हम सरका से विपक्ष के लोग नहीं पूद सकते कि भाई बार को लेकर के क्या इंतिजाम है क्या तैयारी है या आपका कोविद-90 से आप कैसे लड़ रहे हैं क्या आपका प्लान है जो शिकायत हैं हम लोगों को मिल रही हैं जनता की बात हैं हम नहीं रख सकते हैं यह तरीका कोई काम कहीं नहीं हो रहा उसलिए आप सब लोगों को मेरे को लगा कि जरूरी है इन सारी बातों से आप लोगों को अफकत कराना और तीसरी बात कि अभी शुशान सिंग राजपूद जो है वो केवल बिहार के ही यूथ आइकन नहीं बलकि देश के यूथ आइकन थे और हम लोग सब लोग जिस प्रकार से उनके अकात्पकाल मिर्टी हुई इसको लेकर के हम लोगों की सन्वेदनाएं हैं दुख है और किसी को ये बात हजम नहीं हो रहा कि शुशान सिंग राजपूद जो ह हैं वो सुसाइट कर सकते हैं हाला कि राश्टी जनतादल पहली ऐसी पार्टी है जिसने सबसे पहले सीबी आइंकौईरी की मांग की थी हम खुद स्वैम उनके पिताजी उनकी बहन से भी मिलने गए थे और हमने पूरा उनको कहा था कि अगर आपको इन्वेस्टिकेशन में जरूरी लगे तो हम लोग आपके साथ हैं अगर आप सीबी आइंकौईरी चाहें या कोई भी इनकौईरी अगर आप मांगेंगे तो हमारा पार्टी जो है हम आपको साथ देंगे आपके लिए हम आवाज उठाएंगे साफ रूप में लेकिन इसमें कोई राजनीती नहीं दुखी बात ये है कि हमने एक पत्र भी मुख्य मंतरी जी को लिखा था कि उस पत्र में साफ तोर पे था कि जो राजगीर में जो फिल्म सिटी जो बन रही है वो शुशान सिंग राजपूत के नाम पे किया जाएं देखें मुख्य मंतरी जी का इतने दिन हो गए अब तक उस पत्र का जवाब नहीं आया और मैं केवल जानना चाहता हूं क्या मुख्य मंतरी जी चाहते हैं या नहीं कि शुशान सिंग राजपूत के नाम पे राजगीर वाला फिल्म सिटी बने या ना बने राजगीर में जो बन रहा है फिल्म सिटी क्या नाम जो है राजगीर फ जाजपूर जो हैं उन्होंने बिहार का नाम रोशन किया उन्होंने अब तक उनके परिवार से मुख्मंती जी ने मुलाकात नहीं की ये बेहत दिखाता है कि इंसानियत और मानुफ्ता की क्या उनके लिए वैल्यू है तो साफ तोर पे जादा कुछ नहीं कहना हां हम लोग चाहते हैं राश्टे जनतादल ने पहले ही सीविया इंक्वाइरी की मांग कर रख किये पता होगा शेकर सुमन भी आयते हैं उनके साथ भी हमारी प्रेस कॉन्फेंस हुई थी जहां हम लोगों ने इस बात को रखा था और चाहेंगे कि निस्पक्ष जाच हो और ताकि कई उनके जो फैंस हैं शुषान सिंग राजपूत के वो लोग लगतार जो हैं दुखी हैं इतनी दिन हो गए अब तक जाच का पता नहीं चल रहा कौ इसका जिम्यदार है नहीं है तो जल से जल जो है निस्पक्ष जाच हो और शुषान सिंग राजपूत को नयाय मिले उनके परिवार को नयाय मिले और जो दोशी है उनको जो है सबक मिले इनी चंद शब्दों के साथ हम सोचें ये सारी बाते जो हैं आप लोगों से मैं साज अलमी और सरकार को जगाने के लिए आप लोग लगतार सुशल मीडिया के माध्यम से आवाज उठाते रहीएगा जैहिन जैबिहार